हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे वनों का महत्व। वनों का महत्व। वनों का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है। वन वर्षा लाने में सहायक होते हैं। वनों की महत्ता को ध्यान में रखते हुए कहा गया है, जो मनुष्य लोगों के हित के लिए वृक्ष लगाता है, वह मोक्ष को प्राप्त करता है। वृक्ष लगाने वाला मनुष्य अपने तीन हज़ार भूत और भावी पितरों को मोक्ष दिलाने में सहायक होता है। इसके अतिरिक्त कई जीवों के रहने की जगह है। वह हमारे लिए प्रकृति का एक अनूठा आशीर्वाद है। कहने का भाव यह है कि वन वह महत्वपूर्ण इकाई है जो प्रकृति द्वारा हमें प्रदान की गई है। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर लें ताकि वो हमारी और वीडियो का फ़ायदा भी उठा सकें। हमारा देश भारत कृषि प्रधान देश है, जो प्रमुख रूप से वर्षा पर ही निर्भर करता है और वृक्ष वर्षा लाने में सहायक होते हैं। यह भी कहा जाता है कि वृक्ष ही जल है, जल रोटी है और रोटी ही जीवन है, क्योंकि वनों से ही हमें अनेक प्रकार की वस्तुएँ प्राप्त होती हैं, जैसे कि लकड़ी, गोंद, तेल, फल, फूल, सब्जियाँ आदि, यानी कि और भी बहुत सारी चीज़ें हमें वनों से ही प्राप्त होती हैं। भारत की भूमि हमेशा से ही वनों की भूमि रही है, लेकिन हमारी नासमझी और लापरवाही के कारण जैसे जैसे हम वनों को काटते गए वैसे वैसे भारत निर्धन होता गया। यानी कि वन काटने से क्या हुआ, हमारा जो देश है वो गरीब होने लगा। वनों के इस प्रकार कटने से एक तो वर्षा की कमी हो गई है, दूसरा बाढ़ की समस्याएँ पैदा होने लगी है, प्रदूषण भी अधिक बढ़ता जा रहा है, जिसके फलस्वरूप भारत कंगाल होना शुरू हो गया है। प्रदूषण अधिक बढ़ने से बीमारियाँ भी अधिक पैदा हो रही हैं, क्योंकि जैसे जैसे देश औद्योगिक उन्नति की ओर बढ़ रहा है वैसे वैसे प्रदूषण की समस्या का भी खतरा पैदा हो रहा है।
तो वातावरण से इस प्रदूषण को दूर करने में वन हमारी सहायता करते हैं। वह वायुमंडल में ऑक्सीजन छोड़कर और कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर वायुमंडल को स्वच्छ बनाए रखते हैं। हालाँकि 1950 में वन महोत्सव के रूप में एक आंदोलन शुरू हुआ। इस आंदोलन में अधिक से अधिक वृक्ष लगाने पर ज़ोर दिया जाता है, लेकिन अभी भी यह आंदोलन जन आंदोलन नहीं बना है, क्योंकि कई बार पेड़ तो लगा दिए जाते हैं, लेकिन उनकी उचित देखभाल नहीं की जाती, जिससे वह सूख जाते हैं। वस्तुतः कहने का मतलब यह है कि अधिकतर मामलों में वन महोत्सव दिखावा बनकर रह गया है। जब तक इस काम को पूरे मनोयोग से नहीं किया जाएगा, तब तक इसमें सफलता प्राप्त नहीं की जा सकती। कहने का भाव यह है कि तब तक यह फलदायी नहीं होगा। अगर हम सबको बढ़ती हुई बीमारियों, बाढ़, प्रदूषण जैसी समस्याओं से बचना है तो हमें वनों को बचाना होगा। इसके लिए हमारा कर्तव्य बनता है कि हम पेड़ों को ना काटें, बल्कि हो सके तो प्रतिवर्ष एक पेड़ ज़रूर लगाएँ। अगर हम ऐसा करेंगे तो हम हमारे जीवन में आ रही इस प्रकार की समस्याओं से छुटकारा पा सकेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें ताकि आपके पास हमारी और वीडियो की नोटिफिकेशन भी जा सके। Thank you.